अरे अगवर कहा गया आज का मेरे घर की हालत सरकारी दफ्तर जैसी है कोई ही चीज कभी ठिकाने पे नहीं होती है क्या डून रहा हो मैं मदद करूँ नहीं अभी मेरे हाथ पर सलामत है भूतों की मदद की कोई जरौत में अच्छा तो फिर जो कुछ भी ढून रहा है न उसके साथ साथ मेरे भी एक चीज को गए उससे ढून देना तुम्हारा क्या को गया है मोबाईल एफेटर मेरा दिल खो कि तरीक या जी मुझे लगता है तुम गाना ना ही गाओक तुम जब भी काती हो तो लगता है कि माइकेल जैक्शन लोरी का रहा है अच्छा इसका मतलब कि मैं माइकेल जैक्शन की तरह काती हूँ अगर खाय में मर्जवा, क्या तारीफ की है, पहली बार की है, लेकिन कम्माल की की गया, सीधा खाक से उठा के फलक पर बिठा दिया, तू खाक में मिलने के बाद, फलक के बज़ाए दिवार पर क्यों लड़के है ये तो बता, क्योंकि तू ने साथ जिने मरने की कसमे जो तो का बहुरू, भूंते रहो बस क्या बोस अमेरा कुछ जूले रहा क्या? मेरा सर मिलके हो, मिलके हो आप दिना बुलक का ना मोपाल वाले बन गया हो चलो, सुबह हो गई मिस भेजागुर का बेवकुफी का प्रोग्राम टेली कास्टोने लगा तुझे दूसरा काम नहीं है गया? हमारे सिर्फ दो काम है दो काम? हाँ शादी के साथ हो जाए दूसरा दर्वादा खूना या आखो में तो सबने आते नहीं और बेल बचे में दर्वादा खूने का कोई मतलब नहीं बीना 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 ओफो आ रही हूँ क्या है? क्यों चला रहे हो? सुरी ममा, मैं आपका डालोग का प्रोमोट कर रही थी क्या है? आज का अकबार कहीं देखा है? अरे सुबह से मुझे अपनी शकल आयने में देखने की फुरसत नहीं है आपका अकबार कहा से देखूंगी मैं ममा, आप हर सुबह अपनी शकल आयने में देखते हो? हाँ तभी तभी मुझे आयना जरा ठका ठका सा लगता है फिर दोgenceस कैसा, कैसों वह रहुता है। पढ़ने के लिए चाहिए। पुरियाबाणकर प्रसातथ बाधने तरह नहीं पिर नहीं निकालागा रहा। फिर दिया क्यों कर दूस्ती है। पुरिया पर्दा की लिए जाहिए। क्या हो रहा है किस बात की मीटिंग चल रही है अरे कुछ नहीं यार काजल वही मिया बीवी के बीच में बिना रावन की रमायन चल रही है स्वीटी इसलिए अपुं तर को बोलता है कि ये शादी वादी के सपने देखना तो छोड़ दे अच्छे खासे लड़का लड़की ये शादी के बाद फाइट मास्टर बन जाते है तू तो ऐसे बोल रही है जैसे जुकाम के डर से आदमी नाना चोड़ते है मुझे पता है मेरा पती मुझसे कभी नहीं लड़गा क्यूंकि मैं अपने नजरों के तीर से उसे घाल करती रहूंगी तो इससे बैस करना चो ये बता तुने आज का अकबार देखा है मा अपने को क्या किसी जर्नलिस के कुपते ने काटा है जब अकबार देखते बैठेगा और वैसे भी अकबार के फ्रंट पेज पर जो भी न्यूस चपती है वो मैटर चोड़ी चकारी रेप और वार की खबरे अप उनको अंडर वॉल से इनसे 24 गंडे पहले मिलती है तो फिर आज से इस गर में अकबार आना बंद क्यों चोटी के तरह आके खबरे सुनाती रहेगी और डाड़ी पते जो महीने के सो डेट्स रुपे बचेंगे ना उसे मैं नेल पालिश और लिप्स्टिक लिया करूंगी तो लिप्स्टिक के लिए देट्स रुपे बचाए कि डाइबिटीस का मरीज अगर चोरी चुपे फ्रिज में घुसेगा तो मिटाई परी हाथ मारेगा ना चोटी जल्दी बाहर आजा चोटी क्या है इस गर में कोई चैन से दुनिया की खबर में नहीं ले लेने ना दूनिया की खबर चोटी तूने आज का अकबार देखा है मम्मी अकबार देखने के रही पढ़ने की चीज़े ठीक है ठीक है कहा है आज का अकबार डारी मैं पढ़ी थी क्या इंट्रेस्टिंग यूस थी तुछे पता है अमेरिका में एक 75-year-old बुढिया ने एक 22-year-old boy से शादी की लगी बुढिया वाइस सार का बांखा नौजम यह डारी सर्छाने कुझ के बार में पढ़ने होगी तो बाद में पढ़ लेने, ओके, वैसे भी मेरा काम तो हो गया, खाले कॉमिक स्ट्रिप्स बढ़ने बागी थे, बाद में पढ़ लूँगी क्या अवलाद है हमारी, एक एक हजार के बराबर है, डाड़ी, मैं लाखो में, गुल लाखो में, तू तो करोड़े में एक है बस, नहीं डाड़ी, नहीं, इतना गुरूर होना, अच्छी बात नहीं है, मैं लाखो तक ही रहना चाहती हूँ कोई भी चीज कभी जगे पे नहीं रखेगी, और बाद में ढूब लाई, लेजी आप दा अखबार, वेरी गुड, क्या भुता है आज का अखबार, ये अखबार का पोस्टमाटम किस नहीं किया, डाड़ी, लगता अखबार की ना आक्सिदेंटल देथ होगी होगी, ऐसा को नहीं है, डाड़ी, आपको तो मालूम है, मैं इंपोर्टन खबरों का रिकॉर्ड रखती हूँ, अरे लेकिन काटना ही था तो कल काटती, कम सिंगम आज तो जिन्दा रह रह रहती, डाड़ी, आपने एक हावावत में सुनिये, नहीं सुनिये, बोल, बोल, क्या है बोल, कल करें सो आज कल, आज करें सो अभी, इसी आजी पंसे आप पीछे रह गए हूँ, चुकर, जैना बाद की तो दाथ तोल के हाथ में दे दूगा, गुटने मरके नहीं और चपण-चपण-चपण-चपण-चपण-चपण करती रहती है, यह, जाने तो बच्ची है, तू ब बीश में बोला? कॉट बीश में बोला? डिश में मेरा मू दिमाग घ्रा मत करो, जा कर अपना अपना काम कर चलो! कॊट बंगा घ्र ही तो फाराई, कौन उपकी बैंक, की पास्भू का पतंग बनाया रहा है! आपके नसी बच्चे आप इंडिया में बाप हो अमेरिका में होते ना तो आप पर बच्चों पर जुलूम कने का केस हो जाता तू जा यहां से चोटी चोटी मेंटा पुट मेंटा चोटी ए चोटी माँ मेरी बेटी वा क्या तायलोग है एक ही सेंटेस में मा और बेटी को याद कलिया ए चोटी माँ लगता है इसको लगवग है चोटी ए फटो आटो मुझे देखने तो क्या हुआ है कुछ नहीं यार ना टेक पुर रही है तुम पाप हुए अगंस रादिका रादिका चल दे बाहरा क्या हुआ सुछ आटो स्युआ हुआ हावान दो रादिका चलेख़ए रादिका पानी आगे神ram उसको पानी नाने च्यो बेजरीह मतका पोड़के आएगी मैं लेने जाए वोगए तो दॉक्त रावगभभ, सभाभ, बात सुछ मत कहना अगर अपून की बहन को कुछ हो गया तो देखे लिये, अपूने पुलीस कंपलिान करक trata को अंदर नी करवा तो आपूनका ना मी Kajal भाई नही काहा को है हम्हुत हु पानी-पानी-पानी ओ हाँ चोटी चोटी तु ठीक तु है न हे भगवान तेरा लाख लाख शुकर है परना बेटी को कुछ होता और बाप अंदर हो जाता इतना अंदेरा क्यो है अंदेरा? पेसा अंदेरा चोटी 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 तुझLab युशे तुटी जैने चोटी वहरो सबस्तृत भिनी नेज़रा रहा काम कर ममेरे घर कि जले शासे और माहि definite ही आंशOW मट कर्या मुझे कुछ नहीं नजर आरा, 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 मुझे कुछ नही में आगई तु चुब एट संजी ना वनना तेरी जबान करके तेरे को भी रादिगा के पाड़ी में शामिल कर दूंगा यह ले पेंट दैन जल्दी से डॉक्टर को बलालो हाँ हाँ खुद की थरा खड़े मत रहो और हाँ वह अपनी सहली लत्ता अंटी को मत बुलाना उमरीज को कम देखती है तुमारे तरफ स्याधा मुस्कूरत ना यह घर है यह शैतान का अट्डा देखना इसनी मुसीबत भई से अपनी पड़ी है हेलो हेलो डॉक्टर डॉक्रा सार मैं आनल माथूर बोल रहा हूं देखे सार मेरी छोटी बेटी के आखे अचाना खराब हो गई है ताड़ी सिधा बोलना के वह अंधी हो गई है जो अधे मुझे बोलने दो यार तुम्हों का पता नहीं डॉक्टर के सामने गलत ग्राइमा और वकील के सामने मर्ज नहीं चुपाना जही है चुपार कुछ भी बक्ती रहती है हलो हलो फॉरूम प्लीज प्लीज फॉरूम जे लिए हाँ हाँ नाकर हाँ चोटी बेटी हिमत नहाना सब ठीक हो जाएगा मम्मी मैं सुनील अंकल पर नजर कैसे रखूंगी चोटी तू एक असिस्टेंट रख लेना चोटी तूम्हे ये रोष्णी दिखाई दे रहे है नहीं अरे इसे टूपलाइट के अजाले में नजर नियाता तो टॉच के रोष्णी में क्या खाक नजर आएगा पढ़ाए डॉक्टर. तुम्हें कई दुखता है? नहीं यहाँ? नहीं यहाँ? नहीं यहाँ? नहीं यह औन्खों का डॉक्टर है? कैसर का? मुझे आनन्नमाथ्र? यह इक प्रिए, प्रिश प्रिश्र माथ्र? हाँ? बड़ा ही अजीब केस है। हाह मुझे मालूम था। क्या? तो क्या है हमारे घर में नॉर्मल केस का रिवाजी नहीं है। यहाँ जो भी होता है वो आजीब हो गरीभी होता है। वैसे सारे सिम्टम्स तो नार्मल हैं। फिर भी पता नहीं चलता है कि इने दिखाई क्यों नहीं देता है। खेर, मैं आपको कुछ दवाईया और आइड्रॉफ्स लिखकर देता हूँ। आप इन्हें दो-तीन दिन तक ठाय कीजिए। अगर फिर भी कोई रिजल्ट नहीं निकलता है तो वील गो फॉर फुल चेकप। और जरुत पड़ी तो कुछ और डॉप्टर्स को भी कंसल्ट कर लेंगे। नहीं दोक्टर लेकिन मेरी बेटी तो ठीक हो जाएगी न। मिस्टर आनन्द मातुर खोसला रखो भगवान ने चाहा तो सब कुछ चीक हो जाएगा। कसम से तुम डॉक्टर लोग का नाटा कभी अपको समझ में नी आया। पीज लोगे तुम लोग, दवाया खरीदवाओगे मेडिकल तो से और मरीज को अच्छा करने का हवाला डालोगे भगवान कर। काजल, डॉक्टर साब से इसे बात नहीं करते। देख तु अप उनको बात करने का ढंग मत सिखा समझी न। जब तक अप उनकी बेंट ठीक नहीं होती तब तक ये डॉक्टर घर के बाहर नहीं जाएगा। तु पागल तो नहीं हो गई है ना? हाँ, अपन पागल हो गया है। तो काजल एक काम करते हैं, तुझे ना पागल खाने ले जाते हैं। रॉक्टर साब को घर में रखने का क्या मतलाब। ए तुम लोग चुप करो। या मेरी बेटे की आखों का दीपक बुझ गया है। और तुम लोगो आपने पड़ी है। जाए रॉक्टर साब, जाए रॉक्टर साब। चलिए रॉक्टर साब। बच्चों के बततमीजी के लिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ। नो, नो, इस और रख मिश्टर मातल। लेकिन मैं आपके हिम्मत की दाद देता हूँ। ऐसी उलाद के साथ अकर एक गंटा में निकालना पड़ जाए ना, तो आदमी तो अपने बाल लोचना शुरू करते हैं। लेकिन आप इतने सालों तक ये अपना संतुरिन कैसे बनाय हूए है। क्या है डॉक्टर साब। भगवान जब मुसीबत ने देता है ना, तो उसे जहलने की शक्ती भी देता है। भगवान मुझे शक्ती चले। डॉक्टर डॉग्रा जैसा इंटेलिजन डॉक्टर बिमारी ढूण न पाए। कहीं ऐसा तो नहीं कि बिमारी है ही नहीं। याने उसकी बत्ती गुल ही नहीं। मन के कोने में मुझे भी शक हो रहा है कि कहीं ए छोटी नाटक तो नहीं कर रही है न। कोई अंदा बनने का भी नाटक करता है क्या। ममी मत भूलो कि यह वही छोटी है जिसने मीना कुमारी बनकर पूरे बल्या को बुद्टू बनाया था। हाँ, हो सकता है कि उसे भैरवी की अश्विनी बावे बनने का शौक हुआ हो अदे यार अगर ऐसा है तो हमें उसका एक्जाम लेना चाहिए हाँ जो कैसे? सिंपल, उसके सामने अजजगुले रखो मिठाई देखे वो तो मकोडे के दा उचल पड़ती है पर वो है कहाँ? मैंने उसे अंदर बिठा रखा है चलो, चलो, लेट सी छोटी, ये क्या है? राडिका दीदी, क्यों इस मजलूम की मजबूरी का फाइदा अठा लिए जिसकी जिंदगी में अंधेरा चाह गया हो, उसके लिए ये क्या और वो क्या? इस की जात को, ये तो मेलोड रवा करने लगी छोटी, ये कौन सी गॉसिप मैगजीन थी? राडिका दीदी, स्वीटीका ये भाल गई है क्या? पॉर तेले से कोई बेवकूफी की बात नहीं सुनी चुबहे, बहुत नाटव को गया लेकिन अब उनके पास ऐसा आडिया है जिसे बड़े-बड़े नाटकी भी सतसंगी बन जाते है अरे, काची, ये क्या करे है? इतना सनाटा क्यों चाया हुआ है? इस कमरे में कोई है या नहीं? क्या है छोटी? क्या बात है? खाना पका है या मेरे अंधे होने की गम्मे भूक अरतार है छोटी? भूक लगी है? हाँ, वो एक ही असी चीज है जो दुख में भी नहीं भूल सकते है प्रीज मुझे खाना खिला दो ना ममा एक काम करते है हम लोग होटेल से खाना मंगवाते है सुक में तो सब लोग होटेल से खाना मंगवाते है दुख में मंगवाकर खाना जिगरवालों का काम है क्यों ममा? मंगवाले मंगवाले लेकिन मेरे सर मत खा कमाल हो गया अरे छोटी ने तो कमाल कर दिया है पलक छपकते ही अंधी होगी ऐसे छोट्स तिरा फ्यूचर का क्या प्लान है वैसे अंधी लार के जोर्नलिस तो नहीं बन सकती आंगे का सोचेंगे छोटी एक फेंटास्टिक आइड़ा दू क्या तू ना एक लॉट्री की दुकान कोल ले बिना भिके टिक्टों से तू शाइड लगपती बन जाए ना तू अपने आइडियास अपने पास से ही रुख सकती अरे यार मुस्सीबत आने पे बाते मन में नहीं लखा करते एक और आइडिया दू क्या तू ना एक टेलेफून बूत खोल ले जोब साटिस्फाक्शन मिलेगा तुझे कैसे आजकल के लबस ना टेलेफून पे लगे रहते हैं तू अपने कान खोल कर सुन सकते हैं किसका किसके साथ इलू-इलू चाड़ रहा है क्यों पे चारी के जखमों पर नमख ठीड़क रही है स्वीटी पन्दानी पन्दानी ऐसे डाडी की अवाज नहीं सुनाई दे लिया है वो क्या भाग गये हैं नहीं यह ना है बीटी बूल क्या है पहले धक्का मारकर अंदी बना दिया अब बेटी-बेटी कर रहे हो मैंने यह सोचके धक्का नहीं दिया था कि वो अंदी हो जाएगी डाडी आडमी जो सोचता है वो थोड़ीना होता है अब सुनाली बेंदर ने यह सोचकर थोड़ीना action scenes किये होंगे किसकी टांग तुझा है हाँ आदमी की किसमत में जो लिखा होता है वो तो होकर ही रहता ना अब देखो अजय देवगन जैसा stunt hero पाठ्रूम में किर कर घाय लो चोटी तुझे किसने कहा मेरी साबूत आखो ने यह आखरी खबर पड़ी थी ममी अभी आपको सुसाइटी की खबर कौन देगा जोटी तु सुसाइटी की खबर लेक करती फिरती दी ना तुझे लोगों के हाई लगिया हाई डाडी में बात तो मैं आपसे कहना ही बोल गई जब आप बसार जाओगे ना मुझे घंटी वाली चड़ी ला देना डाडी डोर बेल से हाट कर घंटी वाली चड़ी लाना ओके पीना किस जनम का पाप भुगत रहे हैं हम लोग इसे ले जा और सुला दो अंदर ताकि दूसरे काम पर लग जाए बाकी सब बंदर मैं और एक बंदर ढूण लेता हूँ मुझे मालूम है मैं गलत बोला मालूम है गलत बोला एक स्पेशालिस ढूण लेता हूँ छोटी तू यहां क्या कर रही है सोच रही हूँ कि दुनिया करे फिर एक नया दिन लिखला होगा इस संधाल करें आकाश में पंची उर रहे होंगे कंगा बैलकनी में खड़े होके अपने जुलफे लहरा रहे होंगे और सुनीर अंकल भाराने का बहाना ढून रहे होंगे पर मेरले तो एक ऐसी रात आगे जिसको सुबा ही नहीं डोन बरी छोटी हम तुझे किसी भी बात की कमी नहीं होने देंगे तु हमारी आखों से देखना जो खुद्चश्मी की मौताज है वो मुझे कैसा हरा देगी ऐसी बात नहीं है छोटी मैं तेरे साथ हूँ बोल क्या करूं में तेरे लिए ठीक है आज सुबी का अकबार पर दो कब से बेचैन हो अकबार हाँ एक मुट हाँ यह रह पांच्सो करोड का नाया गोटाला पकड़ा गया गैंगोर्ड में तीन मरे रादिका दीदी यह फर्स पेज है ना इसको छोड़ो यहां तो सब एक जैसी ही खबरे हैं आज फ्राइडे है ना स्ताथवा पेज़ खोड़ो वहां पे फिल्म कॉलम होगा मिर्च मसारा पड़ो नाना और मनीशा में फिर से जगड़ा रादिका दीदी यह पुराना जगड़ा है इसका तो पैस्ट भी हो गया अच्छा आप सुन अक्षे कुमार का बीसवे माले से खूदने का नया स्टाण लोगों के उस पे क्रोणों रुपे लगे हैं रादिका यह रादिका मैने घड़ी देखे कही दुना नहीं तो घड़ी देखकर करना क्या है तुम्हें आदमी का वाद पुरा हो तो टाइम एक साही होता है मैने तुझे पूछा मैने आदिकाने पूछा हो बताने मैने कहां रखी यह जड़े ढून ना वोफोफ यह चुटी AYंघे, तेरा वेडिकल रिपोर्ट्स का एनवलप कहा है एक मिनुट यह बादी तैंक्यू पैटे है? क्या थैंक्यू टिखता नाइतो कावर कैसे? यह बेन यह तेरा मेडिकल रिपोर्ट्स का एनवलप नहीं दाटी यह है bize राद बेटे, तुझे तो दिखता नहीं है न? अब मारा को डाली, मैं नेख सकते हूं, मारा को चट्ड़ वीरा, काजल, स्वेटी रादीगा, जल्दी बाहरा जो क्या है? क्यों चिला रहे हो? इसे उठा उठाकर थपड़ मालो सब लो क्या बोल रहा है डाल? यह हमें उल्लू बना रही थी, कल सही से सब दिखाई जाया है नहीं मामी, मुझे अभी अभी दिखाई देने लगा खा मेरी कसम? मामी, मैं आपकी जुटे कसम नहीं खा सकती हूं मैं नातक कर रही थी क्यों? क्यों लटा बरी थी? आप मुझे हमेशा दाते रहते थी इसलिए मैंने सोचा आपको थोड़ा मर्जा चखाया आ जाए दूसरा आजकल सब लफ्रे करने वाले मुझ से बचकर चलते थी इसलिए मैंने सोचा अगर मैं अंधियू जाओ सब लोग कंफ्यूज हो जाएंगे और दूसरा लफ स्टॉरी की गौसप भी हात ले आ जाएगी बिड़े एक बात सुन ले अपने बाप की यह जो तू शेर आया शेर आया की आवाज लगा कर हमें उल्लू बना रही है न एक दिन जब सचमुच शेर आएगा तो कोई तेरी बात नहीं सुनेगा डाडी वैसे यह शेर आने की बात चोटी ने अंदे होने से पहले फिर आई थी यह अंदे होने के बात चोटू